तो आज बात करेंगे डिफ्रेंट करेंट के बारे में तो यह कोर्स जो है जो यहां पर आप लोग को दिख रहा है यहां पर तो आपका जो चैना है इड वेगी इस नेशनल पॉपलेशन चेंज सर्वे अमंग 1.4 million people amid declining birth rate concerns ठीक है तो हाली में तो news क्या आया है कि recently china has started polling about 1.4 million people in a survey on population changes as authorities struggle to incentivize people to have more children amid a declining birth rate and a first population drop in the more than in more than six decades ठीक है last year the population drop होई से तो china की की policy आसिल है की की policy कराना अजी चाइना है population decline और जी issue है तो face कोरे बोलागा आज से everything we will discuss in this current affairs session तो china जो है it experiencing a declining birth rate मैंने आप सभी को बोला है कि चाइना का जो birth rate है जानमर जी हारा से ही एतो प्राइ खोगोना एतो decline होड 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 है एने population drop for the first time in the next in next in over 60 years so I am so sorry like एने population drop for the first time in over 60 years साटा डुख खोगोर भीट्राड बर्टमन population drop order data होमेश सा डेका पोगोई से with a decrease of approximately 8 lakhs 50 thousand people in 2023 2022 almost 8 lakhs 55000 आप एक ये टो estimated data होए चिना डेक्लाइन हो इसे है जान कीम लेकले कशनोश के आँ ऊबाइन और 2022 वोपुलेशन कूलाइन पॉपलेशन डेकलाइन अंस ौन 2021 माउन आँare यहाँ मुझारे आजी नेही न्स शरच के आड़ आअ अगेशां का चरिय होढ ज्रच नें ग्रेट फेमाइड, 1961 और चाइना ग्रेट फेमाइड हो छेल है, ठीक है, फेमाइड की होई की ना है, आपना लोग के अबर गूगल सेर्च को इस हमोँ पाड़े, दूर भी खो बुली जग अखो में आभी काओ, ग्रेट फेमाइड 1961 और पासवर प्रा, यही बारे होई तू चाइना प्रेहाथी बश्राण और पासवर, सोथा दॉफोग और पासवर, ओके, शिक्सडिकेट के बाद यह प्रॉब्लेम सामने आया है, ओके, तो आज तक यह चाइना का जो पॉलीशी जै, वो क्या-क्या पॉलीशेस रहा है, जिसके कारण यह प्रॉब्लेम देखने को को अभी मिला है यह सबसे जो में जो पॉलिसी है इसके पीछे एड़ा सब वान्चाइल पॉलिसी चाइना ने 1980 तक आते आते ही जब इन लोगों ने इंडस्ट्रिलाइजेशन पे काम किया ठीक है इंडस्ट्रिलाइजेशन उस ताइम पे चाइना में बहुत तेजी से बहुत तेजी से बर रहा था और उसी टाइम इन लोगों ने सोचा की पोपॉलेशन बर्डेन को कम करने के लिए वान्चाइल पॉलिसी को अपना लेते है ठीक है तो कंट्री के ग्रोइंग पोपॉलेशन को देके यह जो आपका स्टेप था यह लिया आ गया था विच अट द पोटे चाइना पोपॉलेशन एक बिलियोन हो बोले प्राय हो कुथी उस्वरासरी सफी गोई से लिए तो चाइनिस अटोरिटी है भाविल है यह जो आपका स्टेप लोगों आमी पोपॉलेशन बोट्ट्यू कर्ब कोड़ आ पारे मांस अबर्डल आमार पोपॉलेशन आम थे की पाम कोड़ेज भोटे कोड़ेशन चाइननी सब्सक्राइन आमार प्रायच को और पोट्यू कर्दिया पुलेशन लिए जार कारणी आसाली चाइना फूटेजी बावनेर जिपुलेशन आवाविल के दाफ़ाइन हो आख़ाइब आसे बावलेशन अबने तो success ठीक हासा it was a source of discontent as the state used brutal tactics such as forced abortion तो forced abortion नो करवा को सिले है ठीक हासा sterilization नो करवा को सिले है तो अलसो made criticism and remain controversial for violating human rights and for being unfair to the poor so dhukhiya khetton unfair होई करने बाह human rights violation होई करने हो विश्वा जुरी चाइना है one child policy ही करने है चाइना क्रिसाइस कोड़ा हो गो सिले है Then they decided to launch two child policy. 2016 on Chinese government finally allowed to have two children per couple. It allowed the people to have two children per couple. A policy change that did little to arrest the rapid fall in population growth. In China in 2020, it was announced after China's 2020 census data, so that the country's rate of population growth is falling rapidly, despite 2016 relaxation. In China, the population growth is falling rapidly. Fertility rate dropped to 1.3 children per couple. Far below the replacement level of 2.1% required for a generation to have enough children to replace it. So, required 2.1 children per couple, but actually 2200 children per couple, but actually 1.3 child per couple. So, the United Nations expects China's population to begin declining after 2030, but some experts say that this could happen as early as in the next one or two years. So, in the United Nations, China's population is concerned. कि इन्टू बहुँ एक्सपर्ट और मोटे है ड्यजर टीश वले के इमान दिन आठा के तारागोटे एक्डू बोसरो बीटर एक्डू बोसरो बीटर ये तो डिकलाइड होब ठीक है एक जो है आपका चाइना इस बेसिकली बेस्ट अन मेनुफेक्ट्रिंग सेक्टर डियार एकोनॉमी बेस्ट अन मेनुफेक्ट्ट्रिंग के लिए जितना भी अर्टीफिशल इंटेलिजेंस मेशिन लर्निंग क्यों ना आए सबसे जो important जो aspect है it is labor ठीक है so labor shortage का सामना चाइना कर रहा है या फिर चाइना आगी जाके भी बहुत करेंगे ठीक है which have a major detrimental impact on the economy दूसरा जो है labor देखिए सिर manufacturing में नहीं हर एक सेक्टर में हम इसको अगर human resource भी बोल दे तो human resource भोलने से भी गलत नहीं होगा ठीक है तो उसके बाद जो है increased social spending social spending कैसे बहुत है more older people also means that demands for healthcare जो गैरियेट्रिक केर है ठीक है गैरियेट्रिक केर जो है यह गैरियेट्रिक केर जो है यह सबसे ज़्यादा बहुत है मल्व ऐसा है मान लिजे पहले कपल ठीक है एक कपल था नाइंटिश्एट्री में इन लोग का एक बच्चा था ठीक है तो एक बच्चा था ठीक है और इनके मान लिजे ये मेल है इनका जो पापा था ठीक है तो इनके अभी भी घर पे इनके भी पापा एंड मम्मी दोनों है ठीक है फिर ये जो लरका या फिर लरकी है ये चार लोगों का बर्डेर उठाएगा जाके इनका खर्चा जो होगा for ये आगे जाके फिर बरेगा मान लिजे ऐसे ही सिट्वेशन फिर से बार बार ये रिपीट होगा सो इंक्रिश सोचियल स्पेंडिंग ठीक है पैंशन बगरा में भी जाधा खर्च होगा जो है थार्ट इस क्रिटिकल फोर डेवलोपिंग नेशन नेशन बिल्डिंग के लिए सबसे जो इंपोरण छीज याना वह पॉपुलेशन ही है चायना फेशा से यूनीक चैनल जो पॉपुलेशन दिख्लाइं पॉपुलेशन डिक्लाइड पॉपुलेशन डिकलाइड आज बिल्डिंग इनकम कांट्री दाद रिलाइज ओन लेबर इंटेंशिब सेक्टर्स सो मेन कोथा तो हो गोल की चाइनर की एनुकार होना पॉपुलेशन ना काड़े की प्रब्लेम फेस कोर से सी पॉपुलेशन बहुत कॉम ठोका कंट्री जो आसा है बात मा अगोट एक हो जो चाइनर एकोनोमी इस हैविली रिलाइड ऑन अब यूपुलेशन बात मा खोट है इनलेशन बहुत इनलेशन वे स्थिखाष कंट्री साओर से चाइनार पर बेस कोरें आम जिवर बोस्टो अना डिपैन कोरिया सो तो धिर्क्ली और इंडिर्क्ली होई तो जोदी है तार इनों करना खमेश्चा ठाके तो अले इन फूचर आमी हे चाइनार वान चाहल पोलिसरी करने इंडिया बा नेबरिंग कांट्रीज और उपर आटो क तो हरी तबए करने चाइनार बासेकатल पहरे चाहल रेज़कली लेवरिबर इंडिट्स अक्रषsektor अपरट चाहनर पहरा एकवर थोप्रट्वेसे कोर को तो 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 अनार घ्यर्पय। चाहनर कांट्रीच पोली और आटो में अश्रै वा चाहनर आटेजमांपड़् वाड़न सुल्पील करना वोकारण कांठी सर्फ में चैना कुरीत कर प्रिकांगुर मागा। प्रिशों Meg Fellow एंट कोुँल को लागी हुआ वोगा है। पारें तो हैं पड्रेंहाती है। आंक पारी या थैंब का में अन्मी तीन देख्लेते है. तीके ता ओल्स पोपुलेशन रिच एट बिलियन पीपल इन मीड नवेंबर 2022, okay, 2022, mid of November में 15-16 तारिक को ही, 14 तारिक को ही, almost, ये 8 बिलियन तर पहुंच ही है, ठीके, फोरें एस्टीमेटे 2.5 बिलियन पीपल इन 1950, प्राइ, होट्टोर, बाहट्टोर, बाहट्टोर, 73 येर स 2.5 बिलियन पीपल इन सबसे जो लार्जेस कंट्रिब्यूटर है इन दोनों ही केस में वो दो ही कंट्री है फ्रम एजिया इन इस वन इस इंडिया और नादर इस चाइना ठीक है अब इंडिया की पोपुलेशन के बारे में बात किया जाए अकॉर्डिंग टुड़ा इंडिया अभी बी इंडिया को हम लोग क्यों कंसिडर नहीं कर सकते है कि वाल्लव मोस्ट पोपुलेटर कंट्री किकि हमारा टाह्य कहां से आएंगे सेंस से हम लोग मिलेह sut सेंसे जाएंगों को तो census निक census जब आएंगे, क्योंकि census में क्या होता है, हर घर में जाके census करा जाता है, यह जो होता है, it is based on sample survey, so sample survey की data हम लोग इसको exam point of view से तो नहीं कर सकते, लेकिन अगर main answer writing में अगर लिखना है, तो we can refer United Nation data कि इंडिया ने surpass कर लिया, 25% of the India's population is in the group of 0 to 4%, 0 to 14 years, 18% is in the age group of 10 to 19 age group, 26% in the age bracket of 10 to 24 years, यह जब से इंगे, 68% is in the 15 to 64 years of, I am sorry, 68% in the 15 to 64 years age group, जिसको ही बोला जापा है, working age group, ठीक है, working age group के मामले में, इंडिया दुनिया के सबसे बरे country अभी बन गया है, we have a young population who can work, who can generate income, ठीक है, इस case में, इंडिया अभी, इंडिया की बारे में अगर बात किया जा है, इंडिया की जो डेमोग्राफी है, Indian डेमोग्राफी is a young डेमोग्राफी, इंडिया डेमोग्र इंडिया के बारे में यहां पर लिखा है, मैंने अल्रेडी बोला, इंडिया वे 68% है, ठीक है, यह जो डेटा है यह थोरा यह है, लेकिन इसका डेटा थोरा पुराना है, ठीक है, तो almost अगर डेखेंगे, हम सबसे बढ़ा है, ठीक है, 1428.6 million, यहां पर 1425.7 million, चाइना के country क 69% है, लेकिन एज और हमारी यहां पर लोग जादा है, लाइब एक्सपेक्टेंशी की अगर बात किया जाए, तो चाइना में 79 यह है, हमारे यहां पर 72.5 यह है, बिलो डा वर्ल्ड एवरेज, यह याद रख लिजी है, हम लोगा जो है, 72.5 यह सी है, एक्सपेक्टेड, आ राणसोलर गाखासee, हम विध ईया उख पोला र्ख गाखासे, विध लिए पॉल назेल क topics, बॉभ सिघ तो डा वर्ला गारज्गवर्ड, फिज जा पोला है, फिफटेंशी होगाखे लिए टो, नौट इस खौ लिएए, टो चाइपो जु से होगरेशी है अध्स्य खोपले ऐफ्रीका ठीक है उपर सहारा हारेट अपर आफ्रीका फिक होगे ठीक है राफ्रीका में अफ्रीका भीटोट स्वाग्स रेट यह तेपों से नुपर साहरा हिसे रेट यहाँ पॉपुलेशन ग्रोफ यहां पर ही मिलता है सीरिया की बार में अगर बात किया जाए population growth जो है it grew by 6.39% compared to the previous making it the country with the highest population growth rate in 2023 यह याद रहे कि 2000 test में सबसे जादा population growth किस country ने हासिल किया है it is Syria ठीक है उसके बात जो है countries with population declining CDC बात है जिस country में development जादा है जिस country में population पहले से ही कम था वहाँ पे क्या होगा यह population decline होगा ठीक है एक मलब ultra level पे जब development होता उसके बार family planning बगेरा का काम बहुत ज़्यादा सोचा नहीं जाता है काम पे लोगों का ज़्यादा ध्यान रहता है several countries are expected to see their population decline by more than 15% by 2050 so basically किसमन countries असे जो तेलोगा population more than 15% को कौमीबर 2500 विटर्ड including की की असे include Bosnia ठीक है हर्जी गोवीना बुल्गेरिया क्रोईसिया हंगेरी जपान लादिविया जपान तो सबसे अभी disturbing mental aspect की अगर बात किया ज़्यादा लोगों की सबसे ज़्यादा बोला जाता है यहां पर सबसे suicidal rate अभी ज़्यादा हो रहा है ठीक है यह disturbing है जो aspect है ठीक है लिट्यूनिया रिपाब्लिक और Moldova, Moldova, Romania, Serbia, Ukraine ठीक है यहां पर और बहुत टेजी से यह population कम होगा Cook Island has the highest population decline rate of 2.31% in 2023 highest population growth rate बात किया जाए अगर तो यह होगा Syria and lowest population sorry highest population decline एक है highest population growth Syria country के हिसाब से highest population decline सबसे basic कोट कमी से it is Cook Island ठीक है 2020 में तो यह दो याद रखिये तो हमारे यहां पर क्या किया गया है 2050 से लेके तो पहली बात तो है कि स्पॉंसर्ड फेमिली प्लेडिंग माने CD तरीके से अगर बोला जाय तो गौमेंटे की स्टेबला इस है 1954 प्रा फेमिली प्लेडिंग और पर गूर्ट तो यह आगोई है पठाम कोटा है कि ए population policy committee वास established in 1952 2nd 1956 अज central family planning board इसेट अप कोई तो है पठाम population policy committee ठीके से पोपुलेशन के नो कोई हावा regarding population planning population policy committee एक हन बना ले population policy आमार भारतर के नो कई हावा 1952 तार प्राव शारी बासवार पासवा central family planning board एक हने बना दिले ठीके से जार फोकास की हावाट कोई है sterilization और प्राट in 1976 बीश बासवार पासवाट एक हने के मारे हम सारी बासवाट जन बीश बासवाट ठीके से government of India announced the first national population policy से खटो सानाथ प्राथम बारव कारण 1976 से government of India प्राथम बारव कारने population policy announce कोई हिसले population I am so sorry central family planning board 1956 population policy committee 1952 ठीके and first national population policy ये कब आया था population policy first population national population policy आया था 1976 में ये टीन याद रखना है ठीक है 2000 से पहले and 2000 में क्या हुआ national population policy 2000 को फिर से लाया गया it advices achieving a stable population for India the policy aims to achieve a stable population by 2045 one of its immediate objective is to address the unmeet needs of contraception healthcare infrastructure healthcare infrastructure and personal and provide integrated service delivery for basic reproductive and child healthcare चालेल केर पर आधी कोरी contraceptional रहे है जिमान बूर नीड अशिले है ये बूर फूलफिल कोड़ा कारने ये अबू अध्रेस कोड़ा कारने रिसेनली national family health survey पास्ट नमबर जुन कोना से ले नसल फेविली हेल सर्वे फिफ्ट जो ये शर्वे आया था यहां पर भी बहुत सारे कुछ चेंजे इंडिया में दिखने को मिला है ठीक है रबोपलिशन एजुकेशन फोगार्म ये भी इमपोराण है इट उन्तर सेंटस्कार स्केम्पड दिजाइ इंटरूसेंटर वी इडगेशन गौंधे थिसने सचेंटर स्केम्पार्मन completely funded by the central government 100% spending it is done by central government conclusion क्या है इंडिया has a chance to benefit from each young population जो 15 to 64 age group में 68% population है यह बहुत दिन तक नहीं रहेगा until the 2040s similar to how China did until 2015 but this opportunity depends on providing good job opportunities तो job opportunities बनाना परेगा youth के लिए without those opportunities India's demographic advantage could become a problem instead of its benefit that means it can become a demographic disaster ठीक है यह है important तो इसके बारे में थोड़ा बहुत तो जानना परेगा ही ठीक है okay so यहां तक हम लोग को discuss करना था next topic is important from GS paper 3 economic point of view ठीक यह मेना या सम्च्रिब्यून से लिया है it is about goal to visit US to boost economic ties ठीक है तो वट इस तो वाद तो सिधा आमी की कोई में अभर प्रिलिम्स point of view प्र पॉस्टी तो सहां जा क्रेंच से रिदिवा इंडिया-US relation और कियाई ठीक है पूस गोल जाबाओ US economic ties boost को रिगा है तो economic progress और को धादी कोबले जाओ इत्या बतंगान समयर, byleteal trade between the two countries has grown 10 fold since 2000 थीक ए बहुत बेशी भाहिषया 2000 भाहिशे सद्नी मौन प्रा, USD 191 million in 2022 रिडाजने आन्ट लगेम देन नान्गें लाज़ेस the US or 2 as a acquisition, 9th largest US trading partner in 2021. The rise in bilateral trade in goods and services reach 160 billion US dollar in 2020. Then again 2020, I am sorry 2021, then again 2021bridge is 160. 31 billion aru besi, maa duikhon country maa zha l trade pahi shay, take a s ee. So, it has become 191 billion in 2022. the US is India's largest trading partner ये question आ सकता है which among the which of the following nation is the India's largest trading partner or country ठीक है एने के खुर हुआ पाड़ है तो की हुबा एंसर US not China and most important export market it is one of the few countries with which India has a trade surplus मनें इंडिया टेज सर्प्लास ना आगे मनें टेज सर्प्लास मनें होगल की एता होगल एक्सपोर्ट करो आमी ठीक है रप्तानी करो एता होगल आमी आमदानी करो इंपोर्ट करो तो जोदी है आमार आमदानी बेशी होई जाए रप्तानी के ठीक है ठीक है की होई जाए डेफिसित उत्था को मैनस होजाए सबोज आमी दोस्ता बस्ता आने शो या आपा बोले पास्ता है रहे होगल मैनस फाइब आमार टेज सर्प्लास हाँ है तो इंडिया खुब कमेड हा के देनो का सिटूएशन इन 2021-22 इंडिया है त्रेज सर्प्लास अगे दे आपने सबुलास अगेडिया खुब के देनो करोंडिया का जाए खुब यह जोडा आसा मेना इसको जोट अगा त्रजूड अबाभागे मैन kay सिआ packet को मैन इसको एक आनुक्टोरी एक पर क्रोंडिकित यह वेजिकली उ listened ु ना स्टाट किया था हो इंडिया निया निचल न हम लोग देख सकते हैं ठीक है तो यहां पे हम लोग आप सभी को मालम है रासिया इस धा अल वेडर फ्रेंड ओप इंडिया ठीक है जीकुनमोटर रासिया हैं माग है रासिया यूकरीन वारत इंडिया अर्ड को बाद पोजिशन तो स्ट्रोंग नहाय माने की इंडिया अफगानिस्तन इस्वें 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 रिलेटे तो इरान ताटो कॉंट्राइक्शन पुआ डेखा जाए द्विखन कांट्री माजन डिफेंस कोपरेशन की बारे में अगर बात किया जाए ओके तो इंडिया विच कुद नॉट अच्स एस वेपन दूर्स आसट की बात की बालं रिल्डाये जाए ड़ोतार ओकोलाः जाए जाए 20 पूसरी कारिबन कीमान कोह्स मानद्राइओ इस्वें इस विडल्यान डोर भन्तो इस्वें सती के प्रत कुद तो इस हमैं इस्वें नहीं पर्टकेशन की आदोbirds मिलित्य इस्वें सम्नारा कारिघ कन military supply टेवन के कोरे, आगटे कोरप प्राप में भेशी आनू, रस्या प्राणू, So India is looking for alternative suppliers. ठीक है सा, जोने military supply कोरी परे, वा equipmential supply कोरी परे. The armed forces of India and the US engaged in extensive bilateral military exercises like yuddha अभ्याख, खुडियो परे, yuddha अभ्याख जिखन हासे वा भरज्रो प्रहार, जे तो bilateral exercise हाई इंडिया और कार मातर होई इट इस बिट्वीन इंडिया एंड उस आर्मी and minilateral ones with the four partners in the quad forum जाक मालाबर exercise बिलिक्वा होई तो इंडिया, जपान, आपका ये, ऐस्ट्रेलिया ठीक है ये सब उस पर्टिकुलर मालाबर exercise में पर्ट लेते है another grouping in the Middle East I2, U2 involving India, Israel, UAE and US is being termed as new quad ठीक है तो I2, U2 जुन तो आशा है I for Israel, I for India then प्रसद की पाच्वार में U2, U for US and U for UAE so, ए शरीखना में आधा तो कीई है एता क्वार, नुतून क्वार बुलिए शरीखना अभीटो क्वारा जाए जोत US or India दुएखन पर्ट आशा है मालाबर exercise पर्ट होई आशा है युद्ध होई प्याख, bilateral military exercise तो दुएखन कांट्री एके लोगे मिले आशा है लागे वजर परहार काम खोडिया साह है ठीक है से, नेक्स तुपिक है नेक्स तुपिक इस इंपॉर्न फोन जी एस पेफर 2 ठीक है ठीक है से, most Marathas speak Marathi, तो not all Marathi speaking people are Marathas ठीक है से, the Marathas have been politically dominant community in Maharashtra, 12 of its 20 chief ministers have been Marathas जीमान जन है ताड़े पारगन ही तेला के Marathas है तो basically they were a prison and landowning community of Maharashtra The division of holdings and problems in the farm sector over the years have led to a decline in the prosperity of middle and lower middle class Marathas ठीक है से, currently Maharashtra provides 52% reservation for different communities यहाँ पर इक और कीजिए 52% reservation ठीक है से, reservation category अगर उसके बारे में बात कहा जाए तो 48% ही open category के लिए बचा है 19% OBC, 13% SC, 7% SD, 52% reservation including 13% for special backward classes तो total 52% reservation है, although 52% कही और दिखने नहीं मिलता है तो issue क्या है, तो issue क्या है, 52% कहीं माराथास को completely quota देने के लिए है ठीक है, जो दिमांद किया गहा है, blanket reservation के लिए education and government job sectors में हर एक माराथा के लिए, तो उससे issue क्या आता है एक जो है कि reservation demand, माराथा have been demanding reservation in jobs and education under OBC category for decades तो यह लोग demand कर रहे है, OBC category के अंदर में हर एक माराथास को वो blanket reservation provide किया जाए legal challenges क्या है, supreme court ने इसको already stuck down किया है, the state socially and economically backward classes act 2018 यह जो 2018 में जो लाया था ना, जो 16% quota माराथास को दिया था इसको supreme court ने, ठीक है socially and economically backward classes act of 2018, by like state government of, आपका जो state ladies lady assembly of like Maharashtra, इसको stuck down कर दिया है, ठीक है जहाँ पे 16% का total reservation माराथास के लिए रखा गया था, state का response मतलब, government के दर्व से क्या response हाई, यह भी देखते है माराथा गर्वर्मेन has filed a curative petition and plans to conduct backwardness survey of the community, बोलाए कि आप लोग के काम कीजिए, petition डाला कि एक backwardness survey किया जाए माराथा कम्यूनिटी में, ठीक है, इस्यू क्या है, माराथास want to be identified as a, as कुन्भीज, a sub-caste that already gets OBC reservation, यह था, OBC reservation already पाई से, ठीक है तार अंदरवर आता सब कास्ट हिसापे, कुन्भीज हिसापे, माराथा की ने की विशारी से, reservation विशारी से Justice Sandeep Sindhye Committee was appointed to decide the procedure for granting कुन्भी कास्ट certificates to माराथास The government has also accepted the first report of the committee and issued a government resolution Counter-protest क्या है, the OBC community and the Dhangar community have opposed the माराथा कोटा, demand and threaten to launch their own agitation तो अभी कौन आगे आया है, ठीक है, किसने इसको उपोस किया है, माराथा सको reservation देने का प्रक्रिया है Dhangar community ने इसको उपोस किया है, ठीक है, and as a whole जो OBC community था, इन लोगों ने भी totally उपोस किया है ठीक है The next topic is important from GS paper 3 internal security point of view, India's first national security strategy India is a government document that outlines कोड़ागोश है, ठीक है, recently And what is national security strategy, यह पहले एक बार देख लेते है It is a government document that outlines country's security objectives and methods to achieve them तो एकहन डेखर अमार security खटोट की की objective असे, हे तो आउटलान कोड़ागोश करने, और हे खीनी objective केने को हमें अचीव करने, हे करने Government or एकहन एटोट की होई, national security strategy यह एता document होई It addressed a wide range of traits, both traditional and non-traditional, provides a holistic view of national security and guiding defense and security policies This strategy helps shape a nation's approach of military, economic and diplomatic matters to protect its interest and ensure its security Example, many developed countries including US, UK and Russia have their own national security strategies in place Pakistan 2 has brought out a national security policy for 2022 to 2026 लेकिन इंडिया के respect में, country के क्या का security objectives होना चाहिए, या फिर इसको कैसे achieve किया जा सकता है या फिर यह जो security strategy होगा, इससे कैसे हमारे country का जो approach है चाहे हो military perspective में बात करें, चाहे हो economic perspective में बात करें, चाहे हो diplomatic matters में मान लिजए कि Afghanistan issue चल रहा है, ठीक है हम लोगो कैसे approach लेना है internationally यह भी यहाँ पे हम लोगो को यह strategy है यह guide करेंगे क्योंकि ultimately अगर मान लिया जाए कि कुछ opposition में जाके अगर कुछ बोल दिया जाए मान लिजए अफगानिस्तान को लेकिए फिर म्यानमार को लेकिए तो हमारे national security के लिए यह threat बन सकता है India's need for national security strategy क्यों इंडिया को national security strategy चाहिए to address the complex traditional and non-traditional threats and uncertainties जो भी हमारे यहाँ पे traditional and non-traditional threats आया है या फिर पहले मिला है ठीक है जिसका example है उसको completely address करने के लिए ही यह security strategy बहुत जाला important मन जाता है expert emphasize the importance of such strategy for guiding military reforms and providing a clear direction in the face of evolving challenges and geopolitical tensions ठीक है तो हमार military reform हो करने national security strategy important होई ठीक है military reforms लेकिन solid foundation controls क्या है यहाँ पे क्या क्या है exactly ठीक है clarifying the objectives define assets to be defended and identify opponents seeking to disrupt and disorient the target nation setting priorities priorities करने के set कर बाए establish new department for innovation and technology focusing on areas like hydrogen fuel sales desalination and cyber security change in the strategy develop a multi-dimensional strategy to anticipate trade ठीक है जीबूँ ठेट आहे आ गार करने multi-dimensional data strategy बना जाब हो इंक्लूदिंग लिमिटेट प्री MP tip strike and data potential adversaries new agenda focus on critical and emerging technology जीवान वो emerging technology असा आरपाड गूर्टर जाबूँ अगर बोला जाए ठीक है क्रिटिकल एमर्जिन टेक्नोलोजी पर कैसे फोपस किया जागा जब एक नेया डिपार्टमेंट बनेगा फॉर इनोबिशन टेक्नोलोजी के लिए ठीक है फिर आपका जो मल्टी डामेंशन उसके बास स्ट्रेटेजी बनाया जाएगा तो एंटिस्वेस ट्रेट्स ठीक है र में घंटाब्लोपमेंट टेक्नोलोजी बनाया इन्धिया इंधिया स्ट्रेज्वेस ट्यक्तलाप्मेंट टेक्नोलोजी आफेंशने उसके बनाया जाएगा फिर भॉर्सपंदेशने बास से हमगे तो एक यह तो बूट वरी आजा बोड ठीक सर्थ ओके सो याला के एक ही नी बुस्टु जोडी लिंक कोरी कोरी अमी पहूनों तो थेटी आमार कारणे इंपोर्टन थेटी आमार कारणे मॉनटर की बूले हाँ जोब defense deterrence and exploitation defend critical infrastructure a minute so keyboard I mean a more critical infrastructure as a a book defend core of a promote honest reporting of bridges address the complexity of cyber deterrence and prepare for cyber warfare as a means to achieve national security objectives why did India never have a national security like strategy India's neighborhood national security strategy due to political hesitation and concerns about accountability in defense management various experts suggest regions ranging from a lack of coordinated government effort to the government reluctance to disclose its national security objectives to high Christmas trees expert a koji say the government how to nibi sarajama national security objective key as a one a gompao to get sa pakistanna jetia 2200 uliya shil tira bhoot a criticize you go to see okay gompao shil tiyalokao key objective as a the government government reluctance to disclose its national security objectives and other head to who is that but do you know what to high key lake of coordinated at a approach to government of all of our am a it like a cup of as a hacker no over the India our national security strategy so these things and this to be clear a cat what am i zikhi ni salo the link kori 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 jadi pohu ekhi namaar mahat rakhi bholai bhaalobo thikas hai next topic is important from again from gs paper 3 internal security point of view it is about state sponsored cyber attacks so what is apple state sponsored attackers alert received by multiple opposition leaders so recently kiyo hi se apple and nizani jata automated message notification send kore se to individual worldwide including many politicians and opposition leaders alerting them to potential state sponsored attacks thikas hai now state sponsored cyber attack manne kiyo hai state sponsored cyber attack manne kiyo hai it is a hacking or a digital intrusion or intrusion orchestrated or supported by government or nation state Understanding this anthropologist suppose ayeah our leader so jody kundhu bhaer target kore zo jodi hikar sak hikar sak haiti kundhu bhaer country e hacking kori bhaer karneho logaho pade so jih tuk coba jo state sponsored cyber server it is this attacks are typically well funded then sophisticated and often targets specific individual sapak सब स्टेट स्पांसर् साइबर एटक एग्जाम्बल कीटा साइजाओ फवच्छे जी कीटा इंपोर्टेंट होई सी येटो एगोल अपरेशन अरोरा बाई चाइना कुने कोरी सिले चाइना तार्गेट माल्टिपल टैक कोंपनी जोग कोरी सिले मोटिवेशन इंटलेक्शन प्रपरटी थिफ्ट ठीक है आई-पी सू कोरी बर कराने बेसिकली मल्टिपल टैक कंपनी जोग एटक कोरी सिले चाइना ऑपरेशन अरोरा ओके नेक्स आचले इरान्स निकलियर प्रोग्रम होग टार्गेट कोरी बर कराने जब एसरी की बर में काल आई-टैक से इस्रप्रिकि इरान झनुक्लियर एफर् इस्राइल एए जटनर आरोरा एट परेस्ड़ा सिप्रिज्टनथ कोरेशन आशे है रinging कोरेसा स już है बर इस्राइल जन ऑनला représ transmisal ऐस्रा एट्ज प्रगासिस आज रिवील बाई Forbidden Stories Collective, ओके, Forbidden Stories Collective है, यह तुँ रिवील कोरी सिले है, Pegasus, Spiverto, Israel और G2 NSO गुरूपस है, ए गुरूप टे की कोरी सिले है, बेसेकिली इंडियन जान रिलीज थोग, इंडियन पोलिटिशन, इंडियन सिविल सोसाइटी गुरूप अग टार्गेट कोर इस पाइवर टू रिलीज कोरी सिले है, ठीक है, तो अभी क्या लिया है, इंडियन गौर्मेंट का एफोर्ट क्या हुआ है, एक जो है आपका पहले ही बोल दिया था कि चाइनीज आप को बैन कर दिया, ठीक है, नेशनल साइबर बैनिंग अन्सेव एप्स, नेशनल साइब सेकूरिटी स्ट्रेजी आपका लिया गया है, ठीक है, ये तो नेशनल सिकूरिटी स्ट्रेजी है, ठीक है, ये कॉम्प्रेंशी प्लेन फर प्रिपर धरिरिंग अद्रेसिंग साइबर अटक्स इस ओएटेज़ गआ प्री पोस्ट अंद डिविडिंग अतेक मीजर्स, तो नाशनल साइबर सेकूरिटी स्टेजी यू इंडियान गौवर्मेन टे है की कोई हिले लॉंच कोई हिले ता पासओ शार्टीन ठीक है सार्टीन साइबर इमर्जेंशी रेस्पोंस तीम आता बन्वा गोई हिले दुहेजार सारी शन और प्रा एटो अपरेट होया है ठीक है औ उसके बात नाशनल साइबर सेकूरिटी पोलीशी दो हराटेरा में भी लाया गया था ठीक है यह अब का मिनिस्ट्र आप इलेक्रोंइक्स ए इन्फॉरमेशन टेक्नोलोजी यह आत्रा में इसको लांच के लिए इसको लांच एटा साइबर सुरक्षिर भारत यह सब जो है for safety measures, अगर मानले जे हो भी गया तो उसके लिए हम लोग के पास क्या safety measures है, उससे related awareness बनाने के लिए government of India ने cyber surakshit भारत को launch किया था, ठीक है, उसके बार आपका personal data protection bill भी लाया गया था, information technology IT act of 2000 भी लाया गया था, it is the primary law for dealing with cyber crime and digital commerce in India, ठीक है, national critical information infrastructure protection center NCIIPC under section 70A of IT act of 2000, 70A section 70A of IT act of 2000, इसको बनाया गया था to safeguard cyber infrastructure. So, बहुत सारे initiative from banning of unsaved apps, ठीक है, देन आपका 13, देन आपका national cyber security policy, उसके बाद cyber surakshit भारत, cyber surakshit भारत, today's awareness उसके बाद IT act of 2000, उसके बाद national critical infrastructure protection center, national critical information infrastructure protection center, यह भी बनाया था, अंदर IT act 70A section 70A of IT act of 2000, इसको भी बनाया गया था, इंडिया असाम के case में, असाम cyber room project भी है, इसको भी थोड़ा आप लोग डेख लेजएगा. International effort के बारे में अगर बात किया जाए, इसको सिर्फ नाम याद रखना है, first is Budapest Convention on Cybercrime, ठीक है, यह पहला international treaty है to address cybercrime, India is not a signatory, Budapest Convention का part इंडिया नहीं है, next जो है internet corporation for assigned names and numbers, ICANN, उसके बाद जो है internet governance forum, event forum for multi stakeholder policy dialogue on internet governance issues, उसके बाद जो है Apple recommendation, in the present case, they recommend activating lockdown mode एक Apple ने बनाया है, ठीक है, a feature introduced in recent software updates iOS में, इस lockdown mode को हाली में introduced किया गया है, तो protect against rare and sophisticated cyber attacks, lockdown mode restricts certain functions to enhance security, now what more needs to be done, सबसे जो important है, जो करना चाहिए, it is about cyber awareness, जो cyber surakshit भारत जैसे campaign को चलाना परेगा, इंडिया की case में ये example है, ये example है, डुनिया भर में भी इसको चलाना चाहिए, tech diplomacy for cyber security, tech diplomacy की है, to strengthen diplomatic ties with advanced economies, यान basically those who are technologically advanced, तो tech democracies के साथ, और advanced economies के साथ, रिष्टा बनाना होगा, ठीके जिसको tech diplomacy बोला गया, to combat cross border cyber trade, उसके बाद cooperative federalism, तो basically आपका जो है, it empires states to equip law enforcement for cyber crime control and centralized statutory procedures for India, law enforcement, आपार आता बोडी ठागी बोला गया, and every, like every stage of, ठीके से, cooperation बोला जाते, every stage of cyber attack कोर अगेंस तो जाते काम होगा, so, हीटर बोला गुर्टा बोला गया, mandatory data protection बोला कारणा काम कोर गया, and national cyber security policies develop, to develop comprehensive national policies, addressing both cyber defence and offence, and allocate resources for cyber security, infrastructure and training, resources for allocate, कोरिब लागेंड़ गया, पॉषण आगी बोलागी होगा, tech diplomacy important होई, cyber awareness, कोरिब लागी होगगा, ठीके से and mandatory data protection, कोरिब लागेंड़, national level cyber security policies for take home country implement, कोरिब लागी होगी बोगी होगे, त़र लागवे, त़र जागी होगे, त़र जागी होगे, तो इंडिया ओन देर मेडियन चेंपियोंशिप ट्रोफी तिल 2016 इन सिंगापूर वाइल जपान बेग दा क्राउन त्वाइस इन 2013 और 2021 तो अजयन गेम चेंपियोंशिप चाइना भी शाओट कुरें तो फिर्ट प्लेस फिर्स इंडिया देन आपका जपान देन चाइन थीक ह तो एपोलो मिशनर कोठा होकोले जानो थीक है अपोलो 13 बुली को है तारे क्री मेंबर शीले ती के मैटिंगली इनके बार में भी कोशिएन इस बार आ सकता है जो हाली में जिसका जिनका डेठ हुआ है ठीक है मैटिंगली का सूराद बिकेम दा फर्स नेभी शिप इसे फर्स वर्षिप तो बेन अफर शीड वर्षिप गुजरा और सीक टी ऑूजरागा घ्थ शवर्षिण कहिए रषिट इस रार विरसे पार्षिप बेन कि देफित वर्षिप जड़ुडी का इस बार सब्टब रार्षिप थाज रर्षिप इस नेड़ जे सेब्ग ज़ जो आर्चरी चैंपियोंशीब होगा वो कहां पे होगा बंगलादेस में होगा एन इत विल बीड़ा 24 एडिशन ठीक है एन ये जो है आपका बंगलादेस विल लाइक आफ्टर विनिंग वोट्स इन दा बीड एद द वर्ड अर्चरी एस्या कॉंग्रेस हेल्ड इन बैंकोक थाइलेन में थाइलेन में क्या हुआ था रचरी एस्या कॉंग्रेस वहा था वहां पे नेक्स क्या होता है कि कहां पे उसके लिए बीड लगाना पड़ता है उस बीड को कौन जित या बंगलादेस जितिक है ठीक है Bangladesh and China applied for the beach as host countries for the 24th Asian Archery Championship finally the 23rd Asian Archery Championship will begin on Sunday November 5th in Bangkok, Thailand इस बार जो है 23rd बाला वो कहां पे हो रहा है बंकोग में हो रहा है next topic is about second varsity in northeast to grant menstrual leave ठीक है बहुत इंपोर्टन है बहुत भी सी बहुत भी सी इंपोर्टन है amid the global push for giving menstrual leave, Assam has taken a leave forward with National Law University and Judicial Academy ठीक है तत की को आगो से National Law University and Judicial Academy is menstrual leave दी आगो से which is a very good news and it is the second education institution in northeast after Teichpur University to grant menstrual leave to its female students so that's all for today ठीक है फिर हम लोग कल मिलेंगे thank you for watching if I would like you I should like two Just a bit